Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही चटपटा मसालेदार कटहल की सब्जी, जिसे आप बड़े ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। कटहल तो आपने हज़ारों बार बनाया होगा और खाया होगा, एक बार आप मेरे तरीके से बनाकर देखिए, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इसको बनाने के लिए यहाँ पर हमने कटहल को अच्छे से धुल करके कट कर लिया है और फिर से हमने इसे पानी में डाल दिया है। और इसे काटने से पहले आपको हाथों में और चाकू में थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लेना है, ताकि इसका जो चिपचिपा पदार्थ है वो हाथ में चिपके नहीं। और इसके बाद हम इसे एक प्रेशर कुकर में डालेंगे। आप चाहो तो इसे डायरेक्ट ऐसे ही बना सकते हो या फिर खुले बर्तन में आप इसे बॉईल कर सकते हो। कुकर में अगर आप इसे पकाओगे तो सिर्फ एक सीटी में ये कटहल अच्छे से उबल जाता है और ज़्यादा टाइम नहीं लगता, सिर्फ पाँच मिनट में कटहल उबल के रेडी हो जाएगा। अगर आप खुले बर्तन में इसे उबालते हैं तो आपको दस से बारह मिनट का टाइम लग जाएगा। तो यहाँ पर हमने कटहल को कुकर में डाल दिया है। अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच ही हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक हम बाद में बाकी का यूज कर लेंगे। और इसके बाद इसमें हम एक गिलास पानी डालेंगे। तो यहाँ पर हमने सिर्फ एक ही गिलास पानी का यूज किया है। और अब हम इसका ढक्कन लगाकर बंद कर देंगे अच्छे से और इसे हम गैस पर चढ़ाएंगे। मीडियम फ्लेम पर सिर्फ एक सीटी लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने गैस पर इसे चढ़ा दिया है और गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम पर हम इसे एक सीटी आने देंगे। ये देखिए, अब इसमें सीटी आने वाली है बिल्कुल। तो यहाँ पर एक सीटी आ गई है। ये देखिए, बस इससे ज़्यादा इसे बिल्कुल भी नहीं रखना है। जैसे ही एक सीटी हो जाए तब आपको तुरंत ही गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी। ये देखिए, और इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए, क्योंकि हमने एक ही सीटी लगाया। अगर आपसे गलती से दो सीटी लग जाए तब आप इसका ढक्कन खोल दीजिए तुरंत ही, नहीं तो एक सीटी पे हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पर इसका प्रेशर अपने आप ही निकल गया है, बिल्कुल कुकर ठंडा हो चुका है। तो इसका ढक्कन हटाएंगे और अब हम इसे छान लेंगे। इसका जो पानी है इसे हटा देना है कि देखिए इस तरह से। और इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए। और इसे हम साइड में कर देते हैं और इसके बाद हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे प्याज। तीन मीडियम साइज़ के प्याज को हमने कट किया है। पंद्रह से बीस कली लहसुन है, स्वाद अनुसार मिर्च है, एक इंच अदरक का टुकड़ा है। और इन सारी चीज़ों को हम जार में डाल देंगे।
मिर्च, लहसुन, अदरक और ये प्याज, सारी चीज़ों को इसमें डाल देना है। और अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसे पीस लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, बिना पानी के हम इसे पीस लेंगे। तो इसका ढक्कन हमने अच्छे से बंद कर दिया है। अब इसे हम पीस लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे पीस कर इसका पेस्ट बना लिया है। ये देखिए, बिना पानी के हमने इसे पीसा है। तो यहाँ पर हमारी सारी तैयारियाँ हो गई हैं सब्ज़ी बनाने की। तो गैस का फ्लेम ऑन करके हम इस पर एक कढ़ाई चढ़ा देंगे। अब कढ़ाई को हम गर्म होने देंगे। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो एक से दो चम्मच इसमें हम ऑयल डालेंगे। मैं इसमें सरसों का तेल यूज कर रही हूँ, आप अपने पसंद से कोई भी ऑयल ले सकते हो। और ऐसे बर्तन में हम हल्का सा फैला देंगे। इससे क्या होगा, कटहल को हम फ्राई करेंगे तो कढ़ाई में चिपकेगी नहीं। तेल के गर्म होते इसमें हम कटहल डाल देंगे और इसे हम फ्राई करेंगे। तो मीडियम हाई फ्लेम पर इसे दो मिनट के लिए फ्राई करना है। सिर्फ दो मिनट में कटहल बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो जाता है और इस पर गोल्डन कलर आना शुरू हो जाता है। जैसे ही गोल्डन कलर आना शुरू होगा वैसे इसे हम निकाल लेंगे कढ़ाई से। तो इसे फ्राई करने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, सिर्फ दो मिनट लगता है। ये देखिए, दो मिनट हो गया इसे फ्राई करते हुए और इसमें हल्का सा गोल्डन कलर आने लगा है। ये देखिए, और अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो यहाँ पर हमने इसे निकाल लिया है, इसका बिल्कुल अच्छा सा कलर आ गया है। इसे साइड में करेंगे और सेम कढ़ाई में हम तेल डाल देंगे। आप चाहो तो दूसरी कढ़ाई भी ले सकते हो। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो तेज पत्ते और थोड़ा सा जीरा। यहाँ पर हमने दो से तीन तेज पत्ते डाल दिए हैं और आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पर हमने दो बड़े साइज़ के प्याज को इस तरह से लच्छों में कट कर लिया है। इसे भी डालकर अच्छे से फ्राई करेंगे और गैस का फ्लेम यहाँ पे लो रखना है। प्याज का कलर नहीं चेंज करना है, मतलब बहुत ज़्यादा इसे क्रिस्पी नहीं करना है, बिल्कुल सॉफ्ट करना है। अगर गैस का फ्लेम हाई रहेगा तो ये क्रिस्पी हो जाएगी, सॉफ्ट नहीं होगी। तो इसलिए फ्लेम को लो ही रखना है। लो टू मीडियम के बीच में हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमारी प्याज अच्छे से पक गई है। ये देखिए, बिल्कुल नरम सी हो गई है। तो ऐसे ही प्याज को रखना है। और अब हम इसमें डालेंगे पेस्ट जो हमने बनाकर रखा हुआ है बिना पानी के। तो इस पेस्ट को हम इसमें डाल देंगे। हमने यहाँ पर लाल वाली मिर्च ली थी, इसलिए पेस्ट लाल हो गया। आप हरी मिर्च का यूज कर सकते हैं इसमें, क्योंकि हरी मिर्ची थी जो वो लाल हो गई थी, इसीलिए हमने उसी का यूज किया है। अच्छे से पेस्ट को भून लेंगे एक मिनट के लिए। तो यहाँ पर हमने पेस्ट को अच्छे से भून लिया है। अब इसमें हम एक बड़ा चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर।
ये कटहल गरम मसाला है तो इसमें हम ज़्यादा मसाले नहीं यूज करेंगे, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर। और अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और अच्छे से मिला देंगे सारी चीज़ों को। नमक हमने पहले भी डाला था तो नमक यहाँ पर आपको ध्यान से डालना है। सारी चीज़ें अच्छे से मिल गई हैं। अब इसे हम ढक करके तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे और गैस का फ्लेम लो रखेंगे। बीच बीच में एक दो बार हम इसे चलाएंगे ताकि मसाला हमारा जले नहीं। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से पका लिया है। चार मिनट के लिए मसाला हमारा अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला कटहल बना रहे हैं तो इसमें एक चम्मच भरकर हम गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से इसे मिला देंगे मसाले को और एक मिनट तक हम इसे पका लेंगे ऐसे चलाते हुए। और गैस का फ्लेम आपको लो टू मीडियम के बीच में ही रखना है, नहीं तो मसाला जो है वो जलना शुरू हो जाएगा। तो अब हम इसमें डालेंगे दही। दो से तीन चम्मच दही को अच्छे से फेंट कर इसमें ऐड कर देना है और अच्छे से दही को भी मिला लेंगे। तो दही भी हमारी अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। तो हम इसे ढक करके पका लेंगे चार से पाँच मिनट के लिए और बीच बीच में चलाते रहेंगे जब तक कि तेल नहीं छोड़ने लगता मसाला, तब तक आपको पका लेना है। यहाँ पर हमने इसे पाँच मिनट तक पका लिया है और आप देख सकते हैं कि इसके किनारे पर अच्छे से तेल छोड़ने लगा है, मसाला हमारा अच्छे से पक गया है। ये देखिए, तो हल्का सा हम इसे चलाएंगे इस तरह से और इसके बाद फ्राई किया हुआ कटहल इसमें डालेंगे और अच्छे से कटहल को मसाले के साथ मिला देंगे। तो यहाँ पर मसाला और कटहल अच्छे से मिक्स हो गया है, ये देखिए। तो अब हम इसे ढक देंगे और ढक करके दो मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि कटहल के अंदर मसाला अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। तो यहाँ पर हमने इसे दो मिनट और पका लिया है। अब हम इसे एक बार फिर से हल्का सा चलाएंगे। ये देखिए इस तरह से। इस तरह से अगर आप कटहल की सब्ज़ी बनाओगे तो कटहल के अंदर तक मसालों का फ्लेवर बहुत ही अच्छे से आता है। इसमें हम एक गिलास पानी डालेंगे, एक छोटा गिलास। अगर आप ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रहे हैं तो इसमें आप पानी थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ा दीजिएगा, मतलब एक से दो गिलास आप इसमें ऐड करिएगा पानी। मैंने यहाँ पर सिर्फ एक ही गिलास पानी ऐड किया है। अब इसको ढक देंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे ताकि सब्ज़ी में जल्दी से उबाल आना शुरू हो जाए। यहाँ पर सब्ज़ी अच्छे से उबलने लगी है, इसका ढक्कन हटाएंगे और एक बार इसे फिर से चलाएंगे। तो यहाँ पर हमने इसे चला दिया है और अब आपको इसे अच्छे से पका लेना है। मैं इसे ढक देती हूँ और इसे अच्छे से पक जाने के बाद फिर आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने सब्जी को बहुत ही अच्छे से पका लिया है और सब्जी हमारी ऑलमोस्ट बन ही चुकी है। ये देखिए, देखने में कितनी अच्छी लग रही है, बहुत ही टेस्टी ये सब्जी बनती है। तो एक बार आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करिएगा इस सब्जी को। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी।
और इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और धनिया को भी अच्छे से मिला देना है। तो हमारी बहुत ही चटपटी गरम मसाला कटहल की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए, देखने में कितनी अच्छी लग रही है और खाने में सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इस सब्ज़ी को रोटी के साथ, राइस के साथ खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी है ये। ये देखिए, मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। और वीडियो पसंद आया हो तो सबसे पहले आप लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप लाइक करना भूल जाते हो। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में ही। हमारे कटहल बनाने का तरीका आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं इसी तरह से हर रोज़ नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ, तो हर रोज़ नई नई रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और इस तरह से आप एक बार कटहल की सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करिएगा, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। बच्चे बड़े सभी को ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, क्योंकि कटहल के अंदर तक मसाला अच्छे से ऑब्जॉर्ब हुआ है, बिल्कुल रेशों में अच्छे से मसालों का टेस्ट आएगा आपको। तो एक बार आप मेरे तरीके से इस कटहल की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा हमारा ये तरीका आपको कैसा लगा। और अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।